Hi everyone, welcome back to my channel Biosteady. Guys कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब अच्छे हैं। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Previous year questions जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। आपकी एनसीईआरटी बुक के अलावा जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो ये सारे क्वेश्चंस की पॉसिबिलिटीज़ को मैं लेके चल रही हूँ। आप लोगों को हर क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझना है, हर आंसर को बहुत अच्छे से समझना है ताकि आप लोगों को बोर्ड एग्जाम में कोई भी इशू ना आए। ठीक है, chapter number 1 that is chemical reactions and equation के Previous year questions आज डिस्कस करेंगे। और गाइज अगर आप लोग नए हो तो इस फैमिली का हिस्सा बन जाइए, Biosteady चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लें, जितना हो सके आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर किया कीजिए ताकि उन लोगों को भी हेल्प मिले। बहुत कम रखे हैं क्वेश्चंस के अमाउंट क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस हैं। ठीक है, एनसीईआरटी में लगभग सारे क्वेश्चंस को कवर करवा दिया था मैंने, ये वो क्वेश्चंस उठा रही हूँ जो थोड़े से कंफ्यूजिंग है प्लस में इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। Some crystals of copper sulfate were dissolved in water. अगर कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स को कुछ क्रिस्टल्स लिए और वाटर में डिसॉल्व कर दिया तो जो सॉल्यूशन होगा उसका कलर क्या मिलेगा हमें, ये हमें बताना है। ठीक है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि कॉपर सल्फेट का कलर होता है ब्लू कलर। आप लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी है कि कॉपर सल्फेट का कलर होता है blue colour, right. Green colour किसका होता है? ग्रीन कलर होता है फेरस सल्फेट का, फेरस सल्फेट। ठीक है, फेरस सल्फेट का ग्रीन कलर होता है। अच्छा, रेड कलर किसका होता है? रेड कलर होता है आयरन नाइट्रेट का, आयरन नाइट्रेट। ठीक है, और carbonate, iron carbonate, iron carbonate का कलर क्या होता है? ब्राउन कलर होता है। तो आप इसके आगे लिख लो brown colour, brown colour already लिखा हुआ है, आप लोगों को लिखना है आयरन कार्बोनेट, आयरन कार्बोनेट। ठीक है, तो अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, सपोज करें कि ग्रीन कलर पूछ लिया आप लोगों को, ग्रीन कलर का कोई भी एक्स कंपाउंड है, आप लोगों को उसका नाम बताना है। ठीक है, कोई भी छोटी सी आप लोगों को 2-3 लाइनें लिख देंगे कंफ्यूज करने के लिए, तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। फेरस सल्फेट का है। अच्छा, जब कॉपर के ऊपर लेयर आ जाती है किसकी? कॉपर ऑक्साइड की, तो उसकी वजह से भी उसका ग्रीनिश कलर हो जाता है। ठीक है, आप लोग देखते हो ना तांबे के ऊपर वो एक ब्लैक ब्लैक सी ग्रीनिश सी उसके ऊपर लेयर आ जाती है। आप लोगों को, आप लोग किसी ने भी देखा हो कि तांबे का कोई भी पुराना कुछ भी है, ठीक है, पूजा में लोटा यूज होता है वो है, या कुछ भी है, उसके ऊपर ग्रीनिश कलर की लेयर हो जाती है, उसकी ऑक्साइड की लेयर बन जाती है, तो वो भी एक ऑप्शन हो तो उसको आप लोग टिक करेंगे। ठीक है, रेड कलर में आ जाएगा आयरन नाइट्रेट। जो लोहे पे जंग लग जाता है वो भी एक इसका एग्जाम्पल है। ठीक है, ब्राउन कलर हो जाएगा आयरन कार्बोनेट का।
चलिए गाइस सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। In the reaction PbO lead oxide plus में कार्बन क्या मिलके हमें ये देंगे लेड प्लस में कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। अब ये किस टाइप की रिएक्शन है, इसमें क्या प्रोसेस चल रहा है, ये आप लोगों को बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन है कि PbO is oxidised, क्या PbO ऑक्सीडाइज हुआ है? ऑक्सीडाइज्ड का मतलब क्या होता है? Addition of oxygen, addition of oxygen. देखिए जिसने भी पहले की वीडियोस को नहीं देखा है वो आप लोग जाके एक बार वीडियो को अच्छे से देख लें, पूरे चैप्टर की वीडियो को, आप लोगों की सारी क्वायरीज क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद में ये क्वेश्चंस को आप लोग अटेंड करें, ठीक है। तो PbO क्या ऑक्सीडाइज हुआ है? तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन नहीं हुआ है, यहाँ पे तो ऑक्सीजन रिमूव हुआ है। इसको कहते हैं गाइज रिएक्टेंट्स, ठीक है, और इसको कहते हैं प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट्स। तो ये क्या है, प्रोडक्ट में यहाँ पे ऑक्सीडेशन नहीं हुआ है। ऑक्सीडेशन का मतलब है ऑक्सीजन का ऐड होना, लेकिन यहाँ पे कोई ऑक्सीजन नहीं लगी है, तो फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं होगा। सेकंड ऑप्शन देखो क्या है, C act as an oxidising agent. क्या सी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है? तो देखो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जहां पे भी एजेंट लगे वहां पे आप लोग समझ लेना कि यहाँ पे रिडक्शन हुआ है, रिडक्शन, ठीक है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जहां पे भी ये वर्ड आए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, इसका मतलब होगा कि यहाँ पे रिडक्शन हुआ है। उल्टा हो जाएगा, रिड्यूसिंग एजेंट में क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। ये आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। जहां पे रिड्यूसिंग एजेंट आए मतलब वहां पे ऑक्सीडेशन हुआ है, ठीक है। तो आप लोग देख के बताओ कि क्या सी एक्ट कर रहा है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह, क्या रिडक्शन हो रहा है? तो देखो रिडक्शन नहीं हो रहा है, सी पे तो ऑक्सीडेशन हो रहा है क्योंकि ओ यहाँ पे आके ऐड हो रहा है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन अपना बिल्कुल गलत हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन पे है कि C act as a reducing agent, और रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब मैंने अभी बताया है कि ऑक्सीडेशन होता है। तो यस यहाँ पे ऑक्सीडेशन हुआ है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ओ का एडिशन हुआ है, right. Fourth option is reaction does not represent redox reaction. क्या ये रिएक्शन रिडॉक्स रिएक्शन को रिप्रेजेंट नहीं करती? भाई ऐसा नहीं है, ये एक रिडॉक्स रिएक्शन है, ठीक है। यहाँ पे रिडॉक्स रिएक्शन का बेसिकली मतलब क्या होता है, जहाँ पे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों चले वो रिएक्शन को आप लोग बोलते हो रिडॉक्स रिएक्शन, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल अपना गलत हो जाएगा, ठीक है। तो option number three is the right answer. Question number third, heat is evolved during which type of reaction. इसमें बोला है कि हीट कौन से टाइप की रिएक्शन के ड्यूरिंग इवॉल्व होती है। तो देखो दो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी कि एक था एंडोथर्मिक रिएक्शन और दूसरा था एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक्सोथर्मिक एक्सोथर्मिक, ठीक है। एक्सोथर्मिक का मतलब क्या होता है? एक्सो का मतलब होता है बाहर निकलना, थर्मिक का मतलब होता है हीट। तो हीट का रिलीज होना, जो ये टाइप की रिएक्शन होती है इसमें हीट रिलीज होती है, ठीक है, हीट का निकलना। एंडोथर्मिक में क्या है? एंडो मीन्स अंदर, थर्मिक मतलब हीट, तो हीट का एब्जॉर्ब होना, यहाँ पे जो है हीट एब्जॉर्ब होती है, राइट। ये दो चीजें समझ में आई आप लोगों को। अब ये पूछा है कि हीट किस प्रोसेस के ड्यूरिंग, किस रिएक्शन के ड्यूरिंग इवॉल्व होती है, निकलती है। तो देखो एंडोथर्मिक रिएक्शन बिल्कुल भी नहीं होगा। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ये रिएक्शन होती है जिसके अंदर कोई भी ज़्यादा एक्टिव कंपाउंड या फिर ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट क्या करता है, दूसरे, अ, एलिमेंट को हटा के और खुद उसकी पोजीशन ले लेता है। जैसे कि ए प्लस में बी सी, ये कोई एलिमेंट है, ये कोई कंपाउंड है, ठीक है। यहाँ पे हमें प्रोडक्ट में क्या मिला, हमें मिला ए बी प्लस में सी, तो ए इज मोर रिएक्टिव, तो क्या हुआ, बी इसके साथ में आ गया, ठीक है, और सी बिल्कुल अलग हो गया है। तो ये वाली रिएक्शन कहलाती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जो डिस्प्लेस कर दें, ठीक है, पोजीशन से उसको हटा दें। थर्ड पे आता है कंबशन रिएक्शन। अच्छा, कंबशन रिएक्शन क्या होती है ये भी एक बार आप लोग समझो। जब कोई रिएक्शन में कोई भी रिएक्शन चल रही होती है, ठीक है, और उसमें क्या होता है, ऑक्सीजन का कांटेक्ट होता है, मतलब ऑक्सीजन के अंदर ऑक्सीजन का पूरा प्रॉपर मिल रहा है, कोई भी बाहर रखे हैं हम लोग कर रहे हैं कोई भी रिएक्शन को और बाहर से हमें ऑक्सीजन मिल रही है, उस रिएक्शन के ड्यूरिंग अगर लाइट या फिर हीट की फॉर्म में एनर्जी निकलती है तो वो कंबशन रिएक्शन कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, in contact with the contact with oxygen, ठीक है, और यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे लाइट की फॉर्म हो सकती है, ये दोनों ही फॉर्म एनर्जी की हैं, ठीक है, या तो लाइट हो सकती है या फिर हीट हो सकती है, और ये क्या होती है, इवॉल्व होती हैं, राइट। तो ये होगा कंबशन रिएक्शन। अच्छा, फोर्थ भी एक बार समझो, कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होता है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन बेसिकली ये होता है कि कोई भी एलिमेंट या कंपाउंड ए प्लस में बी गिव्स ए बी, ये हो जाएगा कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। तो ये भी नहीं है, हीट तो निकली है कंबशन रिएक्शन के ड्यूरिंग, तो option third is the right answer, right. Question number fourth, identify the type of chemical reaction. कौन से टाइप की chemical reaction है आप लोगों को ये आइडेंटिफाई करना है। तो फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे ए गिव्स बी प्लस में सी। ए कोई भी कंपाउंड है वो बी प्लस सी में ब्रेक हो रहा है, तो ब्रेक होने का मतलब क्या होता है यहाँ पे, डीकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है। डीकम्पोजिशन रिएक्शन मैं यहाँ लिख देती हूँ। डीकम्पोजिशन में क्या होता है, प्रोडक्ट जो है वो रिएक्टेंट्स के अंदर ब्रेक होता है, ठीक है। ये रिएक्टेंट्स थे, देखो यहाँ पे रिएक्टेंट्स थे, कोई भी इक्वेशन चली उसमें फिर क्या हुआ, कोई भी रिएक्शन चली उसके बाद में प्रोडक्ट बने हैं, ठीक है। ए प्लस में B gives the A B, तो ये हो गया अपने पास में कॉम्बिनेशन रिएक्शन। लेकिन यहाँ पे ए बी है और वो ए प्लस बी में ब्रेक हो रहा है, तो ये कहलाएगी गाइस डीकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है, डीकम्पोजिशन रिएक्शन। समझ में आया फर्स्ट। सेकंड है इसमें ए प्लस में बी, ए बी प्लस में सी डी, ठीक है। ये है कुछ कंपाउंड, कोई कंपाउंड है, कोई भी पर्टिकुलर कंपाउंड है, A plus A B plus में सी डी, ये हमें देता है ए डी प्लस में सी बी। आप लोगों ने यहाँ पे ध्यान दिया कि यहाँ पे ए जो है वो डी के साथ में पेयर बना लिया क्योंकि ए ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है, और डी के साथ में इसने पेयरिंग बना ली। बी जो है वो सी के साथ में जाके उसने प्रोडक्ट का फॉर्मेशन किया है, तो यहाँ पे डबल डिस्प्लेसमेंट चली है, ठीक है। यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट हुई है वो टू टाइम्स हुई है, तो ये हो जाएगी guys double displacement reaction, D D R, double displacement reaction, ठीक है। अगर सिंगल होता तो कैसा होता, सिंगल होता तो कुछ ऐसा होता, ठीक है, ए बी प्लस में सी, ये हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो कि सिंगल टाइप की है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक ही टाइप का डिस्प्लेसमेंट हुआ है, ठीक है, सिंगल डिस्प्लेसमेंट या फिर displacement reaction. Question number fifth is why are food particles preferably packed in the aluminium foil? भाई खाने को जो आप लोग लंच बॉक्स में लेके जाते हो उसको एल्यूमिनियम फॉयल से आप लोग क्यों पैक करते हो, ठीक है। आपकी जो मम्मियाँ हैं वो पैक करके देती हैं आप लोगों को, पर इसके पीछे क्या रीज़न है तो वो देखो। जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है, मतलब क्या है, एल्यूमिनियम फॉयल को रैप किया, जो भी पराठा है या कुछ भी सैंडविच वगैरह है उसके अराउंड रैपिंग किया आप लोगों ने, तो क्या हुआ, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की कोटिंग बन जाती है, जिसकी वजह से कोई भी यहाँ पे मॉइस्चर या फिर वाटर या ऑक्सीजन कुछ भी अगर यहाँ पे कांटेक्ट आ रहा है तो उसकी वजह से यहाँ पे कोई भी टाइप की रिएक्शन नहीं चलती है, ठीक है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर बन जाती है, एक कोट बन जाती है सरफेस के ऊपर of the foil and stops the further reaction with the air and water. Water और एयर के कांटेक्ट में आएँगे तो कोई भी आगे रिएक्शन नहीं चलेगी और हमारा खाना खराब नहीं होगा, इसीलिए हम लोग कवर करते हैं एल्यूमिनियम फॉइल से, ठीक है। तो ध्यान रखना आप लोगों को ये वाली line, aluminium oxide A L two O three chemical formula है इसका, ये प्रोटेक्टिव कोट बना देती है, ठीक है, जब हम लोग फॉइल को रैप करते हैं एल्यूमिनियम फॉइल को खाने के ऊपर। Question number six is a student took 2 to 3 grams of substance X in a glass beaker. कोई भी यहाँ पे X substance है उसको क्या किया, X नाम दे दिया, ठीक है, और बीकर में डाल दिया और ऊपर से क्या डाल दिया, पानी डाल दिया, ठीक है, ये वाटर है, वाटर।
H two O. अब क्या होगा, हम लोग देखते हैं कि स्लोली स्लोली क्या होता है, बबल्स निकलते हैं। हम लोग ये ऑब्जर्व करते हैं कि बबल्स की फॉर्मेशन हो रही है और एक आवाज़ आ रही है, हिसिंग नॉइज हो रही है, ठीक है। The beaker become quite hot, और उसके बाद में वो बीकर थोड़ा सा गर्म भी हो जाता है। तो वो एक्स सब्सटेंस क्या है वो आइडेंटिफाई करना है और कौन से टाइप की यहाँ पे रिएक्शन है वो बतानी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, ये ध्यान रखना आप लोग। देखो क्या है, वापस से सुनो, कोई भी सब्सटेंस एक्स है उसको बीकर में डाला, अभी हमें पता नहीं है कि वो क्या सब्सटेंस है, ठीक है। पानी में डाला, पानी डाल दिया ऊपर से, तो क्या हुआ, बबल्स बने हैं और वो थोड़ा सा हीट भी हो गया है, मतलब थोड़ा सा वो गर्म हो गया है, हॉट हो गया है, नॉट हीट, ठीक है। हमें ये बताना है कि वो एक्स सब्सटेंस क्या है और वो रिएक्शन क्या चल रही है। तो देखो एक्स सब्सटेंस है कैल्शियम ऑक्साइड, या फिर उसको क्विक लाइम भी बोलते हैं, जिसका केमिकल फॉर्मूला है C A O, right. Calcium oxide, इसको हम पानी में डालते हैं तो हिसिंग नॉइज निकलती है, थोड़ा सा गर्म हो जाता है और बबल्स की फॉर्मेशन होती है। क्विक लाइम भी इसको बोलते हैं, राइट। और रिएक्शन इसमें चलेगी वो होगी कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन चलेगी, ध्यान रखना आप लोगों को ये, राइट। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की ओर बढ़ते हैं students. Why do you apply paint on the iron articles? जितने भी आयरन आर्टिकल्स होते हैं उनके ऊपर पेंट क्यों अप्लाई किया जाता है? ताकि एक लंबे टाइम के ड्यूरेशन में जो आयरन आर्टिकल्स हैं वो ख़राब ना हो, क्योंकि सराउंडिंग में मॉइस्चर प्रेजेंट है, ऑक्सीजन प्रेजेंट है, तो ये सब के कांटेक्ट की वजह से रस्टिंग हो जाती है आयरन में, ठीक है। आयरन के अंदर रस्टिंग हो जाती है, जिसको जंग लगना बोलते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में। तो उससे बचने के लिए हम लोग पेंट करते हैं आयरन के आर्टिकल्स को, राइट। आंसर देखो क्या है, we apply paint on the iron articles become it forms a protective coat on the surface of iron. जब हम अप्लाई करते हैं पेंट को, कोई भी आयरन आर्टिकल है इसके ऊपर अप्लाई किया पेंट, तो क्या हुआ, एक प्रोटेक्टिव कोट बन गई है on the surface of iron and we can protect it against the rusting, ठीक है। जंग लगने से बचाने के लिए हम लोग कोट अप्लाई करते हैं, right. Question number eight, balance the equation. यहाँ पे बैलेंसिंग करनी है। अच्छा, जिसको भी बैलेंसिंग में डर लगता है एक बार वो वीडियो को जाके देख लें, थोड़ा आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखो H N O three nitric acid plus में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये हमें देता है कैल्शियम नाइट्रेट प्लस में वाटर, ठीक है। तो हम लोगों को ये देखना है कि इक्वेशन बैलेंस है या नहीं है, अगर नहीं है तो उसको बैलेंस करना है, ठीक है। अच्छा, अनबैलेंस्ड इक्वेशन को स्केलेटल इक्वेशन बोला जाता है। स्केलेटल इक्वेशन को फिर हम लोग बैलेंसिंग करते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे आप लोग सबसे पहले ये लिखो कि यहाँ पे है ये लेफ्ट हैंड साइड है और ये है राइट हैंड साइड। सबसे पहले आप लोग ये लिखो, ठीक है। इनको बॉक्सेस में बंद कर लो आप लोग, सेकंड चीज़ आप लोगों को यही करनी है, आप लोगों को ये बॉक्सेस में डालने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे लिखोगे लेफ्ट हैंड साइड। ये फर्स्ट ऑप्शन का मैं करके बता रही हूँ आप लोगों को, और जो बाकी के दो ऑप्शन है वो आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाओ और करके बताओ, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग आप लोगों को लगाना पड़ेगा। Left hand side, right hand side, मैंने यहाँ पे ये लिख दिया है। अब देखो आप लोग जितने भी नंबर ऑफ एटम्स हैं एलिमेंट्स के वो हम लोगों को लिखने हैं, ठीक है। जैसे कि, जैसे कि मैं हाइड्रोजन का लिखती हूँ सबसे पहले, हाइड्रोजन का लेफ्ट हैंड साइड में वन है और राइट हैंड साइड में टू है, तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड में लिखा यहाँ पे वन ब्रैकेट में और यहाँ पे मैंने लिख दिया हाइड्रोजन के टू है, राइट। तो इसको हम लोगों को बैलेंसिंग करना है तो लेफ्ट हैंड साइड में हम लोगों को इसको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, राइट। तभी देखो बैलेंसिंग होगी राइट हैंड साइड में और लेफ्ट हैंड साइड में। तो सबसे पहला काम आप लोगों ने क्या किया कि इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब हाइड्रोजन दोनों तरफ में बैलेंस हो गए दो दो। सेकंड उठाओ नाइट्रोजन यहाँ से, ठीक है। नाइट्रोजन यहाँ पे सिंगल है, यहाँ पे ये नाइट्रोजन सिंगल है और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ब्रैकेट के बाहर में टू है, तो मतलब ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दोनों को, दोनों के पास में ये दो एटम्स तो है ही है, ठीक है। तो नाइट्रोजन का यहाँ से देखो, नाइट्रोजन के पास में लेफ्ट हैंड साइड में वन है, नाइट्रोजन यहाँ पे लिखती हूँ मैं, ठीक है। और राइट हैंड साइड में क्या है, नाइट्रोजन के पास में टू है, नाइट्रोजन टू। तो हम लोगों को बैलेंसिंग करनी है तो लेफ्ट हैंड साइड में भी टू होना चाहिए। तो आप लोग अगर ध्यान दें, हमने इसके आगे टू लगाया था तो नाइट्रोजन भी इसके साथ में भी टू आ गया, सबके साथ में आगे आएगा तो सबके साथ में लगेगा, ठीक है। तो नाइट्रोजन भी यहाँ पे टू हो गए, नाइट्रोजन भी बिल्कुल बैलेंस है। ऑक्सीजन चेक करो आप लोग, ऑक्सीजन थ्री, थ्री यहाँ से हम लोगों को मिला और यहाँ से हम लोगों को मिला टू, तो कितने हो गए, ये हो गए फाइव, ठीक है। तीन और दो पाँच होते हैं ना, तो फाइव हो गए यहाँ पे। और यहाँ पे कितने हैं, थ्री टू जा सिक्स प्लस में और एक ये है सेवन, तो यहाँ पे हो गए सेवन। तो सबसे पहले लिखो आप लोग ऑक्सीजन का लेफ्ट हैंड साइड में कितना है, लेफ्ट हैंड साइड में है फाइव और राइट हैंड साइड में है सेवन, ठीक है, ऑक्सीजन का। अब देखो जो हम लोग अभी कर रहे थे बैलेंसिंग, उसके हिसाब से आप लोग देखो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में क्या सिस्टम बैठ रहा है इसका। राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में देखो ऑक्सीजन के यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स प्लस में यहाँ से हम लोगों को मिला टू, ये हो गया एट। अब राइट हैंड साइड में चेक करो आप लोग ये कि यहाँ पे एट है या नहीं है। थ्री यहाँ पे हो गए थ्री, बाहर में टू है तो मल्टीप्लाई करेंगे इसको, ठीक है। ब्रैकेट के बाहर में अगर कोई अमाउंट लिखी होती है तो उससे हम उसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो थ्री टू जा सिक्स और यहाँ पे एक ऑक्सीजन यहाँ पे आगे लग जाएगा, ठीक है। तो टू यहाँ से हम लोगों को मिला, प्लस में टू इज एट, तो ऑक्सीजन भी बिल्कुल बैलेंस है। अब ऑक्सीजन अपने पास में हो गई एट और एट, ठीक है, ऑक्सीजन बिल्कुल बैलेंस है। अब कैल्शियम का देखो यहाँ पे, कैल्शियम का यहाँ पे सिंगल है और राइट हैंड साइड में भी बिल्कुल सिंगल है, तो कैल्शियम अपना ऑलरेडी बैलेंस है, ठीक है। कैल्शियम वन कैल्शियम वन, बिल्कुल बैलेंसिंग। अब सारी चीज़ें यहाँ पे बैलेंस हो गई है, ठीक है। राइट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में, दोनों साइड में आप लोगों को चेक करना है कि number of atoms, number of molecules बिल्कुल करेक्ट है या नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने अभी चेक किया है, बैलेंसिंग भी करके मैंने आप लोगों को बताया है कि कैसे करनी है। अच्छा, सेकंड ऑप्शन आप लोग करके बताएंगे कि इसकी बैलेंसिंग कैसे करेंगे। सबसे पहले तो आप लोग यही बताओ कि ये बैलेंस्ड इक्वेशन है या नहीं है, ठीक है। NaCl sodium chloride AgNO3 silver nitrate क्या देगा हमें, सिल्वर क्लोराइड प्लस में सोडियम नाइट्रेट, ठीक है। तो आप लोग बैलेंसिंग करो इसकी। NaCl single molecule Na left hand side में, left hand side and the right hand side, ठीक है। सोडियम का सिंगल है, यहाँ पे भी सोडियम सिंगल है, बिल्कुल बैलेंस है। क्लोराइड का यहाँ पे कितना है, यहाँ पे क्लोराइड का सिंगल है वन, यहाँ पे भी क्लोराइड का सिंगल है वन, ठीक है। एजी का यहाँ पे सिंगल मॉलिक्यूल है, एटम है, यहाँ पे एजी का सिंगल एटम है, ठीक है। और राइट हैंड साइड में भी यहाँ पे बिल्कुल सिंगल है। अच्छा, ऑक्सीजन के थ्री है, यहाँ पे भी ऑक्सीजन के थ्री है, नाइट्रोजन का यहाँ पे वन है, तो यहाँ पे भी नाइट्रोजन का वन है। ये बिल्कुल बैलेंस्ड इक्वेशन है, हम लोगों को इसकी बैलेंसिंग नहीं करनी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर थर्ड की ओर बढ़ते हैं guys. B A C L two barium chloride plus में sulphuric acid H two S O four gives the barium sulphate plus में हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये है हम लोगों के पास में, ठीक है। Left hand side, right hand side, number of atoms आप लोग लिखेंगे। बैरियम के आप लोग देखो क्या है, बैरियम यहाँ पे सिंगल है, यहाँ पे भी सिंगल है, बिल्कुल बैलेंसिंग है यहाँ पे। क्लोराइड का यहाँ पे दो है, यहाँ पे भी क्लोरीन का, अच्छा इसकी बैलेंसिंग करनी है हम लोगों को, ये है अनबैलेंस्ड इक्वेशन। तो सबसे पहले हम लोगों को इसी का देखना है, ठीक है। मैं आप लोगों को सीधा आंसर में ही करवाने लग गई, तो आप लोग थोड़ा वापस से इस बात को समझो। देखो बैरियम से स्टार्ट करो, सिंगल है, सिंगल है, बिल्कुल बैलेंस है लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी, ठीक है। अब देखो क्लोरीन का यहाँ पे क्या है, टू है, यहाँ पे क्लोरीन का सिंगल है, मतलब राइट हैंड साइड में वन है जबकि लेफ्ट हैंड साइड में टू है, तो हम लोगों को इसकी टू से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी तभी इसकी बैलेंसिंग होगी, ठीक है। टू से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे दोनों बैलेंस हो गए हैं। अब हाइड्रोजन यहाँ पे दो है और लेफ्ट हैंड साइड में इसके आगे टू लगाया तो हाइड्रोजन फिर इससे बैलेंस हो गया, तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन के दो ही हैं, ठीक है। सल्फर का यहाँ पे सिंगल है, सल्फर यहाँ पे सिंगल है, एस देखो सिंगल है और यहाँ पे भी सिंगल है। ऑक्सीजन यहाँ पे फोर है और यहाँ पे भी ऑक्सीजन फोर है, तो क्या किया हम लोगों ने, इसके आगे टू लगा दिया, बाकी पूरी इक्वेशन बैलेंस है। तो ये है आपकी बैलेंस्ड इक्वेशन। थोड़ा सा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो सीख जाएंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है, ठीक है। Question number ninth, write the chemical formula of the marble. जो मार्बल यूज किया जाता है घरों में फ्लोरिंग के लिए, उसका केमिकल फॉर्मूला आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट किसका केमिकल फॉर्मूला है? मार्बल का। तो ऐसे भी पूछ सकते हैं कि कैल्शियम कार्बोनेट का आप लोग फॉर्मूला बताएं, केमिकल फॉर्मूला लिख लो आप लोग, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, calcium carbonate. Next question is, why is photosynthesis considered as an endothermic reaction? Photosynthesis को एंडोथर्मिक रिएक्शन क्यों कंसिडर किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखो फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, याद करो आप लोगों ने पढ़ा है फोटोसिंथेसिस में फोटो का मतलब होता है लाइट, सिंथेसिस का मतलब होता है फूड का प्रिपेयर करना, फूड का सिंथेसिस होना, ठीक है। फूड का सिंथेसिस होता है, ग्रीन प्लांट्स अपना खाना तैयार करते हैं सनलाइट की हेल्प से, ठीक है। इतनी सी बात है, फोटोसिंथेसिस में यही प्रोसेस चलता है। उसको कंसिडर क्यों किया जाता है एंडोथर्मिक रिएक्शन? एंडोथर्मिक रिएक्शन में क्या होता है, हीट जो है वो एब्जॉर्ब होती है, राइट, हीट जो है वो एब्जॉर्ब होती है। तो देखो अब यहाँ पे हीट, लाइट, ये क्या है, ये एनर्जी की फॉर्म्स है। मैं हीट बोलूं अगर, या मैं हीट बोलती हूँ या मैं बोलती हूँ लाइट, दोनों ही चीज़ें क्या हैं, दोनों ही एनर्जी की फॉर्म है, ठीक है, दोनों ही एनर्जी की फॉर्म है। तो देखो फोटोसिंथेसिस जो है उसको एंडोथर्मिक रिएक्शन इसलिए बोला गया है क्योंकि यहाँ पे सनलाइट जो है, सनलाइट एनर्जी, ठीक है, सनलाइट की से एनर्जी लेके एब्जॉर्ब करके ग्रीन प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं, ठीक है। Green plants prepare their food from the sunlight energy, ठीक है। तो यहाँ पे एब्जॉर्प्शन का काम हो रहा है, यहाँ पे काम हो रहा है एब्जॉर्प्शन का, और एब्जॉर्प्शन का काम होता है तो वो प्रोसेस कहलाता है एंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। इसीलिए फोटोसिंथेसिस को क्या बोला जाता है, endothermic reaction. Question number 11 important है, थोड़ा सा ध्यान से समझें। Write the steps for balancing the chemical equation for the formation of ammonia. Ammonia का फॉर्मेशन बताना है। अमोनिया किससे मिलके बनता है? नाइट्रोजन प्लस में हाइड्रोजन, ठीक है, इससे मिलके अमोनिया बनता है। तो इसकी फॉर्मेशन भी बतानी है, साथ के साथ में केमिकल इक्वेशन की बैलेंसिंग के स्टेप्स भी बताने हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या करते हैं, जो भी रिएक्शन आप लोगों को दी गई है स्केलेटल इक्वेशन लिखते हैं। स्केलेटल केमिकल इक्वेशन ये क्या होती है, अनबैलेंस्ड इक्वेशन होती है, अनबैलेंस्ड इक्वेशन, ठीक है। अनबैलेंस्ड इक्वेशन को आप लोग लिख लेंगे। सबसे पहले आप लोगों को यही काम करना है। तो एन टू नाइट्रोजन प्लस में हाइड्रोजन गिव्स अमोनिया, ये हम लोगों को लिखना है, ठीक है। सेकंड स्टेप में क्या करना है, examine the number of atoms. भाई दोनों तरफ में, लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में, दोनों तरफ में जो डिफरेंट एलिमेंट्स प्रेजेंट है उसके नंबर ऑफ एटम्स को काउंट करना है, ठीक है। नंबर ऑफ एटम्स को काउंट करना है तो नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो चीज़ें दी गई हैं। अच्छा, नाइट्रोजन के यहाँ पे दो हैं, हाइड्रोजन के भी दो हैं, जबकि राइट हैंड साइड में नाइट्रोजन का सिंगल है और हाइड्रोजन के पास में थ्री है। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, यहाँ पे है टू, यहाँ पे भी है टू।
जबकि यहाँ पे नाइट्रोजन के पास में सिंगल है और हाइड्रोजन के पास में थ्री है। ये अनबैलेंस्ड इक्वेशन है, हम लोगों को इसकी बैलेंसिंग करनी है, ठीक है। ऑक्सीजन की जगह यहाँ पे आएगा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं आएगा, हाइड्रोजन आएगा। आप लोग इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लें। देखो अब यहाँ पे टू है, यहाँ पे सिंगल है, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हम लोगों को, तभी ये बैलेंस होगा नाइट्रोजन को। यहाँ पे दो है लेकिन यहाँ पे तीन है, तो हम लोगों ने क्या किया, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। सपोज करो आप लोग यहाँ पे था टू, तो हमने क्या किया, एन टू प्लस में इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये क्या बन गया हमारे पास में, बैलेंस्ड इक्वेशन बन गया, ठीक है। ये थ्री था, हम, हमने इसको क्या किया, हमने इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, राइट। तो देखो एन एच थ्री, अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री, ये था, और यहाँ पे हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया पूरी इक्वेशन को, पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई किया तो क्या हुआ, नाइट्रोजन के हम लोगों को मिले टू मॉलिक्यूल्स, ठीक है, और हाइड्रोजन के हमें मिले सिक्स मॉलिक्यूल्स, हाइड्रोजन के हमें मिले सिक्स मॉलिक्यूल्स। तो लेफ्ट हैंड साइड में चेक करो और राइट हैंड साइड में नाइट्रोजन का यहाँ पे टू है, बिल्कुल करेक्ट है ये, और हाइड्रोजन का यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स, ये सिक्स है, और राइट हैंड साइड में थ्री टू जा सिक्स, ये भी बिल्कुल अब बैलेंस हो गई है। तो पूरी जो इक्वेशन है उसको टू से बैलेंस कर दिया। हाइड्रोजन को मल्टीप्लाई किया थ्री से और नाइट्रोजन को मल्टी, जो एन एच थ्री था उसको मल्टीप्लाई किया टू से, तो पूरी इक्वेशन अब हम लोगों की बैलेंस हो गई है, ठीक है, पूरी इक्वेशन हम लोगों की बैलेंस हो गई। यहाँ पे हम लोगों ने थ्री से मल्टीप्लाई किया था और जो एन एच थ्री है उसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हम लोगों को ये बैलेंस इक्वेशन मिल गई। गाइज आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगला चैप्टर हम लोग एसिड बेसिस वाला स्टार्ट करेंगे, तो आप लोग चैनल से जुड़ जाइए, जितना हो सके आप लोग वीडियोस को शेयर किया कीजिए, अपने रिस्पॉन्स को मेरे साथ शेयर किया कीजिए, फीडबैक ज़रूर आप लोग अपना देते रहें टाइम टू टाइम। चलिए गाइज कल मिलते हैं, बाय।